दोस्तो एमेजून के जंगलों के बारे में तो आपने सुना ही हुगा जो कि हमारी दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है लेकिन दोस्तो एमेजून हमारी दुनिया का सबसे बड़ा जंगल ही नहीं बलकि दुनिया के सबसे खतरनाक जीवों का एक घर भी है और दोस्तों खतरनाक जीवों के साथ साथ ये एमेजून के जंगल करीबन चार्जों से अथिक जंजाती कबीलों का घर है यहां पर लाखो ऐसे खतरनाक आदिवासी रहते हैं जो कि आज भी पत्ते ओड़कर रहते हैं और कच्चा मास खाते हैं और ऐसे आदिवासी भी हैं जो कि इनसान के मर जाने पर उनकी राख को भी खा जाते हैं कई के जगे पर तो ऐसे आदिवासी भी रहते हैं जिनको तो ये चम्री को भी निकाल के कच्चा ही खा जाते हैं और ये सभी जन जाती Amazon के जंगल के बाहर की दुनिया को देखना पसंद नहीं करते और नहीं कभी बाहर गए हैं क्योंकि Amazon के जंगल ही इतना ज़्यादा बड़ा है कि उन लोगों के लिए पैदल कहीं जाना एक नामुंकिन सा है क्योंकि Amazon का जंगल आप मान सकते हो कि ये भारत से बे ज़्यादा बड़ा है दोस्तों आपी सोचिए अगर आपको भारत में गूमना हो तो आपको हवाई यातरा या ट्रेन की आतरा करने पड़ती है तब जाके आप कई दिनों में एक छोड से दूसरे छोड पर पहुँच सकते है सोचिए कितना जादा बड़ा है Amazon के जंगल और साथी वहाँ पर कदम कदम पर खतरे रहते हैं इसी वज़े से Amazon के जंगलों में एक ऐसी अलग दुनिया बस्ती है जिसका हम इंसानों को तो अंधाजा तक नहीं है आज हम इंसान भले ही चांद या मंगल पर पहुँचने की कोसिस कर चुके हैं लेकिन दोस्तों आपको जान कर ये हैरानी होगी कि हमारे धरती के वग्यानिक अभी तक Amazon के जंगल के रहसे को जान ही नहीं सके है इसका मतलब दोस्तों ये हो सकता है कि लोग जिन एलियंस को ढूनने के लिए चांद या मंगल पर जा रहे हैं वो एलियंस हमारे Amazon के जंगल में ही हो सकते हैं और जो ये आदिवासी Amazon के जंगल में रहते हैं ये भी किसी एलियंस से कम नहीं है क्योंकि दोस्तों इतने खत्रे के पीच ये आदिवासी वहाँ पर रह लेते हैं और अगर कोई यहां से आम इंसान एमेजोन के जंगल में जाता है तो वो एमेजोन के जंगल के हवे के जोके से ही मारा जाता है क्योंकि एमेजोन के जंगल में ऐसे ऐसे रहसमे जीव रहते हैं जो की हवे में ही ऐसे ऐसे हतियार छोड़ देते हैं जिसकी वज़े से अन्य जा काटा हो दर्द इतना जादा खतरनाक होता है कि जैसे कि आपको किसी ने गोली मार दी हो इसका मतलब है कि जितना दर्द गोली लगने पर होता है उतना ही दर्द उस चीड़ी के काटने पर होता है दोस्तों अगर कहीं पर माडुबं फड़ जाये तो एक बार के लिए आप वह से बच तो सकते हैं लेकिन दोस्तों एमेजोन के जंगल में रहने वाली मकडियों से बच पाना ना मुंकिन है क्योंकि दोस्तों एमेजोन के जंगल में ऐसी ऐसी मकडियां पाई जाती हैं जो की पीड़ों पर होते हुए भी यानि की दूर से ही अपने जहरीले डंग को फेक क इंसानों को मौत की घाट उतार देती है ये मकडियां अपने बाल के तिनके को दूसरे जानवरों या इंसान के आँखों में देमारती है जैसे कि उन्होंने इंसानों की आँखों में तीर चला दिया हो और ऐसा करते ही इंसान के आँख फूट सकती है और दोस्तो आज हम आप को Amazon के जंगल के इसी खतरनाक प्रकृतिक के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में सुनकर आप बहुती ज़्यादा हैरान हो जाओगे लेकिन दोस्तों मैं आपको बतानो की मुझे इस वीडियो को बनाने में बहुती ज़्यादा महनत लगी है किरपया करके दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे अपना सपोर्ट जरूर दे और दोस्तों सब्सक्राइब करने के बार बैल आइकन को जरूर दबा लेना बैल आइकन को नहीं दबाने से आपको आगे की वीडियो नहीं मिलेगी इसलिए बैल आइकन को दबा लो चल और सर्च मारोगे तो आपको हरा हरा दिखने के लावा और कुछ भी दिखाई नहीं देगा और इसके लावा क्या नजर आ सकता है अब क्योंकि ये तो दुनिया का एक बहुती बड़ा जंगल है ये जंगल इतना जादा घना है कि यहाँ पर हम इंसान तो तूर बलकि घने इल होता तो ये दुनिया का आठवा सबसे बड़ा देश हो सकता था और ये रहसमे जंगल करीबन 9 देशों की सीमा से टकराता है और जिसका करीबन 60% भाग ब्राजिल में है 13% भाग बेरू में और बाखी के आने देशों में दोस्तो इतना ही नहीं एमेजोन के जंगल के भी दर बहने वाली एमेजोन की नदी दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नदी है और दोस्तो अगर बात एमेजोन नदी में मौझूद बाने के स्टोरिज की हो तो एमेजोन की नदी दुनिया की सबसे बड़ी नदी है सबसे बड़ी हरानी की बात त दोस्तो बात अगर एमेजोन की जंगल के अंदर की प्रकृतिकी करें तो इस जंगल के अंदर करीबन 17,000 से अधिक प्रजाती और करीबन 400 आरब से भी अधिक पेड़ पोधे पाए जाते हैं। दोस्तो इसके बात बारी आती है एमेजोन की जंगल की खतरनाक मकडियों की। यहां पर 400 से भी जाता ट्राइब्स की जंजातियां भी रहती हैं। इन जंजातियों का बाहरी दुनिया से किसी भी प्रकार का कोई भी संबंद नहीं है। यह अपने पूरी जिंदगी एमेजोन के जंगल में ही बिता देते हैं। इन जंजातियों में से एक है यानो मामी जो की अपने समाज के मरे हुए लोगों को जला कर उनकी राख तक को खा जाते हैं। जंजाती के लोग मौत को नैचरल नहीं मानते। इनका मानना है कि मौत जब आती है। राख को सूप के अंदर मिला कर पी जाते हैं या खाने में डाल कर खा जाते हैं। यानो मामी लोगों का कहना है कि जब तक सरीर पूरी तरह से नश्ट नहीं होता, जब तक वो इस दुनिया से बिदाई नहीं ले सकता। एमेजून के जंगलों के बीचु भी एक ऐसी रहसमाई नदी है जिसका टेंप्रेचर करीबन 100 डिग्री से उपर रहता है और इस नदी का पानी हर समय उबलता रहता है। अगर गलती से भी कोई चीव इस नदी के अंदर गिर जाता है तो तुरंत ही वो जानवर उबल के मारा जाता है। अगर आपको नहीं मालूम है तो बिलिय इस एमेजून के जंगल में रहने वाले जहरीले यानी की पोईजन डार्ट फ्रॉग ये रंगीले और चमकीले मेंड़क होते हैं जो की दिखाई देने में काफी ज़्यादा खोपसूरत होते हैं लेकिन ये उतने जाता ही जानलेवा भी होते हैं। इतने जादा ये खतरनाक इस वज़े से होते हैं क्योंकि गलती से भी इनके टच होते ही ये अपने जहर से किसी भी इंसान को मौत के घाट उतार सकते हैं। इतने जादा खतरनाक जीव है तो फिर सोचिए दोस्तों इस दो इंच के मेंड़क के अंदर इतना जादा जहर होता है कि ये अपने जहर से करीबन दस इंसानों को अकेले ही मौत के घाट उतार सकते हैं। इतना जादा खतरनाक होने के पाउचूद भी ये मेंड़क अमेजोन का जोथा सबसे खतरनाक जीव है तो फिर सोचिए दोस्तों अमेजोन का पहले नंबर का जीव कितना जादा खतरनाक हो सकता है। नहीं भी बड़ी बिल्लियों की लिश्ट में गिना जाता है। इतना जादा खतरनाक होने के पाउचूद भी ये जैगवार काफी जादा खूबसूरत होते हैं। से नफरत है तो एमेजोन के जंगल में कभी भी कदम मत रखना एक समय था जब दुनिया का सबसे बड़ा जीव टाइटो नबोवा एमेजोन के जंगलों में रहता था। लेकिन दोस्तों समय के साथ साथ वो खतरनाक जीव इस दुनिया से ही विलिप्थ हो गया है लेकिन ये एमेजोन के खतरनाक जीवों में से पहले नंबर पराती है। इसे समुदर का राक्षा से भी कहा जाता है इसे एमेजोन के नतीम में बाके एने जीवों के लिए एक सबसे बड़ा काल माना जाता है। खतम कर सकती है और छोड़ेंगी तो सिर्फ हड्डिया ही वो ऐसे तो दोस्तो अकसर ही ये पिराना मचली मरे हुए जानवर को खा कर अपना पेड़ भरती है लेकिन जब ये मचलियां बहुती जादा भुकी होती है तो ये किसी को भी अपना शिकार बनाने से नहीं चुकती चाहे वो कोई इंसान हो ये कोई भी बड़ा जानवर वैसे तो दोस्तो ये पिराना मचली इंसानों के उपर हमला नहीं करते लेकिन अगर उनके मूँ खोन लग जाये तो यानि कि अगर आप अपने खुले घाओ के साथ एमेजोन के नदी के अंदर पैर रग दिये तो सिर् जो कि ये कुछी मिंटों के अंदर किसी भी बोड़ी को पूरी तरह चट कर जाते हैं और इसी वज़े से इसे एमेजोन की दुनिया का सबसे खतरनाक जीव माना जाता है ये तो छोड़ी दोस्तों अभी तो हमने आपको बहुती सारे ऐसे जानवर के बारे में बताया ही नहीं जो कि अलग लग रहस्यों से किसी दूसरे जीविया इंसानों को बहुती पूरी तरह मारती हैं एक्जामपल के लिए जैसे कि एलेक्स रेकेल इस मचली के अंदर 440 वोल्ट का करेंट पाये जाता है इतना बड़ा जटका जो कि एक मगरमच को भी मौस के घाट उतार देती है दोस्तो इसी वज़े से मैं कहता हूँ कि अगर आपको कभी अमेजुन के जंगल में जाना हो तो इंटरनेट से पूरी की पूरी जानगारी लेकर ही जाए और साथ में अपने आपको इतना ज़्यादा सेफ कर ले कि आपको हवा का जोका भी न छूपाए क्योंकि कुछ जान दोस्तो इसी वडियो को बनाने में काफी महनत लगी है क्रिपा करके लाइक भी करते ना क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है